उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दिवंगत पद्मश्री बिरहा सम्राट हीरालाल यादव के घर पहुंचे, जहां CM योगी ने बिरहा सम्राट हीरालाल यादव को भावपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बिरहा सम्राट के परिजनों से मुलाकात की और उनको हर तरह से इस दुख की घड़ी में सहायता देने का वादा किया। वहीं हीरालाल यादव के परिजनों ने CM योगी को मांग पत्र भी सौंपा, जिसको लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से सरकारी सहायता का आश्वासन दिया गया है। परिवार वालों ने मांग पत्र के बारे में बताया कि हीरालाल यादव के नाम से उनके सड़क का नाम हो, एक द्वार बनाया जाए और एक स्मृति भवन का भी निर्माण हो।
खास पहली बात तो वो मेरे पिताजी थे, मैं उनका बड़ा पुत्र हूँ और ख़ास तो उनके अंदर सब खासे था। वो अपने कार्य में और अपने जीवन शैली में एक संत से भी बड़ा संत थे। आजीवन जो है सादगी के साथ बिताए और जो कर गए हम पूरे परिवार के लिए, सभी लोग अपने बाल बच्चे के लिए नहीं कर पाते हैं।
आज कौन आया था खास कुछ
आज जोगी जी आए थे, सुनील ओझा जी आए थे, धर्मेंद्र जी आए थे जी, नीलकंठ तिवारी भी आए थे,
श्रद्धांजलि देने?
सब लोग। हाँ सब।
गौरतलब है कि बिरहा सम्राट पद्मश्री हीरालाल यादव का 12 मई को लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया था। उनकी पत्नी अभी भी अस्पताल में भर्ती हैं और जिंदगी और मौत के बीच जूझ रही हैं। Punjab Kesari टीवी के लिए VARANASI से विपिन मिश्रा की रिपोर्ट।